आज हम लोग एकदम डिफरेंट स्टाइल में Mango cake बनाएंगे, जो बनाने में है बहुत ही इजी बट खाने में बहुत ही tasty है। आपका मन जब चाहे आप इसको बना सकते हैं, चाहे किसी का बर्थडे में भी बना सकते हैं, सबको बहुत पसंद आएंगे। रेसिपी अच्छी लगने से लाइक और शेयर करना ना भूलें और प्लीज़ मेरे channel को SUBSCRIBE करें। हमने यहाँ पे एक कप ऑलमोस्ट 200 ग्राम mango छोटे-छोटे पीसेस में कट करके लिया है, ब्लेंड कर लेंगे। देखिए mango पल्प रेडी है। एक पैन में डाल देंगे mango pulp, 1/4 cup sugar, मिला लेंगे और इसको लो फ्लेम में 4 से 5 मिनट ऐसे चलाते रहेंगे। अगर आपका mango कम मीठा है तो शुगर का क्वांटिटी आप थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। मिलाते मिलाते कुछ देर बाद आप देखेंगे कि ये ट्रांसपेरेंट और थोड़ा सा थिक हो गया है। 5 मिनट्स हो गया है, देखिए कितना थिक, ट्रांसपेरेंट और क्लियर दिख रहा है। तो हम यहाँ पे गैस ऑफ कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा करके मिक्सी में और एक बार ब्लेंड कर लेंगे। Then ये एकदम स्मूथ हो जाएगा। सेकेंड टाइम ब्लेंड करने से अगर इसमें कोई भी छोटा सा mango का टुकड़ा रहेगा तो वो अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। जब तक वो ठंडा हो रहा है हम बटर मिल्क को रेडी कर लेते हैं। 1/3 कप मिल्क में हम दे रहे हैं 1 टीस्पून विनेगर। मिला लेंगे और इसको साइड में हम ऐसे ही छोड़ देंगे। ठंडा करके ब्लेंड करने के बाद पल्प को निकाल लेंगे एक बर्तन में। देखिए एकदम स्मूथ एंड क्लियर है, कुछ भी दरदरा नहीं है इसमें। एक बॉल में हम ले रहे हैं 1/4 cup oil, 1/4 cup sugar. थोड़ी देर इसको अच्छे से फेंट लेंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठा पसंद है तो शुगर का क्वांटिटी आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, बट ध्यान में रखिए कि mango पल्प में भी हम लोगों ने ऑलरेडी शुगर ऐड किया है। देखिए बटर मिल्क रेडी हो गया है, तो डाल देंगे इसमें। देंगे हाफ टी स्पून वैनिला एसेंस और मिला लेंगे। एकदम स्मूथ करके मिला लिया है। बॉल के ऊपर एक स्टेनर रख के डाल देंगे 1 कप मैदा, 1 teaspoon baking powder, 1/4 teaspoon baking soda. छान लेंगे। मिक्स करेंगे कट एंड फोल्ड मेथड से, जैसे मैं यहाँ पे कर रही हूँ। हम लोगों ने जो mango पल्प बना के रखे थे वो 3 टीस्पून यहाँ पे डाल देंगे और बाकी का हम लास्ट में यूज़ करेंगे। मिला लेंगे। हम यहाँ पे पहले 1/4 कप मिल्क डालेंगे और इसको मिलाते रहेंगे। अगर बाद में हमें लगे कि थोड़ी सी मिल्क की ज़रूरत है तो हम डालेंगे, बट पहले 1/4 कप मिल्क ही यूज़ करेंगे। ये अच्छी कंसिस्टेंसी में आ गया है, एकदम perfect. तो हम और मिल्क यहाँ पे नहीं डालेंगे। बैटर एकदम परफेक्टली रेडी है।
हम इस cake को सॉस पैन में बनाएँगे। अब चाहे तो कोई भी एल्युमिनियम की बर्तन, नहीं तो कढ़ाई में भी कर सकते हैं। ऑयल लगा लेंगे अच्छे से। स्टील के बर्तन में ना करें इसको। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप वो यूज़ करें, नहीं तो थोड़ा सा मैदा छिड़क के आप इसके ऊपर कोट कर लीजिए। देन cake को डिमोल्ड करने में इजी होगा। उसके बाद बैटर को डाल देंगे सॉस पैन में। हम एक स्पून से ऊपर का पोर्शन प्लेन करके थोड़ा सा टैप कर लेंगे। गैस के ऊपर एक तवा रख के सॉस पैन को बिठा देंगे और फिर इसको कवर करके लो फ्लेम में 30 टू 35 मिनट्स बेक करेंगे। 30 मिनट्स बाद हम ढक्कन को हटाएँगे और एक टूथपिक से चेक करेंगे कि cake अच्छे से बेक हुआ कि नहीं। देखिए, टूथपिक पूरा साफ है, मतलब cake अच्छे से बेक हो गया है। तो हम गैस ऑफ करके cake को थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। Cake अच्छे से पूरा ठंडा हो गया है तो हम इसको डिमोल्ड करेंगे। Cake बहुत सॉफ्ट हुआ है। जब आप बटर पेपर के बिना कढ़ाई में नहीं तो सॉस पैन में बनाएँगे तो पीछे का पोर्शन थोड़ा सा ज़्यादा डार्क होता है। बट डोंट वरी, ये जला नहीं है, खाने में बहुत tasty है। अभी इसके ऊपर बाकी का मैंगो पल्प डाल के स्प्रेड कर लेंगे। सच में बोल रही हूँ, ऐसा mango cake अगर आप घर में बना के खाएँगे तो आपको बहुत tasty एंड यम्मी लगेगा। एंड I am sure आप दोबारा बना के ज़रूर खाएँगे। मैं इसके ऊपर दे रही हूँ थोड़ा सा चॉकलेट सिरप, बट ये टोटली ऑप्शनल है। अभी इसको कट कर लेंगे। ये cake एकदम supersoft एंड बहुत ही tasty और यम्मी बना है। तो आप इस रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ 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 मेरे channel को SUBSCRIBE करें।